आप देख रहे हैं देश का वरता अप्टी न्यूज चैनल आएए देखते हैं गोरपुर की ख़वर दुश करम के आरोपी तिवग दिलसाद हुसेन के दिवानी कचारी पैशर में गोली मर्क हत्या कर दी गए मोल रूप से मुजफ़पुर विहार के सक्रा थाना चेत्रे विधीपूर का रहने वाला दिलसाद हुसेन पर बहालगन चेत्रे के किसोरी से दुश करम का आरोप था इसी मामले में दिलसाद हुसेन मुकदमे की तारिक देखने कचारी आया था दिवानी कचारी पैशर में पहुचने के बाद उसने अपने अधिवक्ता को मिलने के लिए कचारी बुलाया था अधिवक्ता बाहर आते इसके पहले ही कचहरी पईशर में बदमासों ले उसके सिर में सटा कर गोली मार दी भाग रहे एक बदमास को लोगों ने फकर लिया पुलिस सिरासक में लेकर उसे पूर्ताश कर रहे है दिलसार हुसे अंदुशकरम पासको एक्ट में आरोपी था है और इस समय जमानत पर बाहर चल रहा है उसका मुकदमा गवाही की प्रक्तिरिया में चल रहा है कुरोना की वज़े से खचहरी पईशर में वाधकारियों और गवाहों के प्रविस्वेर रोक लगी हुई है वारदात के बाद भीर ने आरोपी को वाहन इस्टेंड के संचालक ने लोगों की मदद से पकल लिया उसे पुलिस के हवाले कर दिया गया है पुलिस के मुताविक दुशकरम पीड़ता के पीता को हत्या करने के आरोप में पकड़ा गया है कैंट ठाने में उसे पूर्त आच की जा रही है उसके पास से घटना में पर पिश्टल भी बरामत कर ली गई है वारदात की सूचरा पर एडी जी जोन, अखिल कुमार, डी आई जी और एससवी मौके पर पहुँच गया है इस दोना बड़ी संख्या में अधिवक्ता मौके पर एकत्र हो गये थे अधिवक्ताओं ने पुलिस अधिकारियों के सामने कचारी की सुरक्षा ब्रोस्था पर गंभी सवाल खड़ा किया अधिकारियों ने कचारी की सुरक्षा के प्रती आस्वस्त किया है